Hello guys, welcome back to micro online service Ashta. दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं krishi yantra के बारे में, कौन कौन सी krishi yantra आप सभी को अलॉट होने वाले हैं। संचालक krishi yantra की भोपाल मध्य प्रदेश। ठीक है, तो यहाँ पर आपके सामने यहाँ पर देखेंगे नोटिफिकेशन क्या है उसके बारे में पूरी जानकारी समझते हैं। अट्ठारह छः दो हज़ार चौबीस को नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। उन्नीस जून दो हज़ार चौबीस दोपहर बारह बजे से लेकर के तो छब्बीस जून दो हज़ार चौबीस तक आपके फॉर्म यहाँ पर आवेदन कर सकेंगे। ठीक है, अब बात करते हैं krishi yantra की, कौन कौन से krishi yantra इसमें रहने वाले हैं। सबसे पहले है rotavetor हो गया, दूसरा सीड ड्रिल, इसके बाद में seed cum fertiliser drill zero, ठीक है, तीसरा है इसमें zero drill cum fertiliser drill, ठीक है, इसके बाद रेज ब्लेड प्लांटर, अगला है रीच फरो प्लांटर, इसके बाद मल्टी क्राफ्ट प्लांटर। ठीक है, आवेदन की बात करें तो आपका आवेदन यहाँ तक चलेंगे। इसके बाद 27 जून को आपका लॉटरी संपादित की जाएगी, राइट। इसके बाद बात करते हैं डिमांड ड्राफ्ट की। डिमांड ड्राफ्ट कौन कौन से जिले में को किस प्रकार से भरे जाएंगे, किसके नाम से आपको भरना रहेगा, तो यहाँ पर आपके सामने लिस्ट दी गई है। आप चाहें तो ये लिंक आपके सामने यहाँ पर ओपन हो जाएगी मेन पोर्टल के ऊपर ही, वहाँ से आप देख करके अच्छे से भर लें, क्योंकि डिमांड ड्राफ्ट वापस से आपको कैंसिल ना करना पड़े। तो यहाँ पर देखेंगे जो भी अलग अलग जिला है उसके अनुसार ही यहाँ पर नाम दिया गया है, जैसे संचालनी की यंत्रिकी सीहोर, ठीक है, तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर लेना है। अब बात करते हैं आपका जो rotavetor है उसके लिए पाँच हज़ार का डीडी लगने वाला है, राइट। इसके बाद में यहाँ पर रहेगा seed cum fertiliser, seed drill, zero planter, ये सब जितने भी आपके सामने दिए गए, बाकी के जितने भी मल्टीक्राफ्ट प्लांटर, इन सभी का आपको सिर्फ दो हज़ार रुपये का डिमांड ड्राफ्ट आपको देना रहेगा, राइट। तो यहाँ पर देखेंगे ये सारी जानकारी आपकी हो चुकी है। अब बात कर लेते हैं कि आपके डॉक्यूमेंट कौन कौन से लगने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं आधार कार्ड में मोबाइल नंबर अपडेट होना चाहिए, इसके बाद में समग्र आईडी होना चाहिए, तीसरा है ज़मीन की बाई होना चाहिए, चौथा है बैंक पासबुक होना चाहिए और लास्ट में है ट्रैक्टर का आरसी कार्ड होना चाहिए, तभी आप फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे, राइट। इन सभी डॉक्यूमेंट को आपको लेकर के आना है, तभी आप फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर देखेंगे आवेदन की जो प्रोसेस है चौबीस पच्चीस वाले आवेदन प्रोसेस के ऊपर क्लिक करेंगे, अप्लाई now. यहाँ पर देखना है आपको दो ऑप्शन आपके सामने देखेंगे, राइट। पहला ऑप्शन रहता है पंजीकृत कृषक की बात करें तो इस वाले ऑप्शन के ऊपर पहले से अगर आप पंजीकृत नहीं है, नवीन पंजीकरण है तो आपको सेकंड वाला ऑप्शन लेना है, ठीक है। तो हम सबसे पहले जो सेकंड वाले ऑप्शन है उसके अनुसार ही हम यहाँ पर जैसे आधार नंबर डालेंगे, इसके बाद में डिक्लेरेशन वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ से सत्यापित करेंगे। दोस्तों यहाँ पर आपको देखना है दो डिवाइस इसमें दी गई है, एक तो मॉर्फो रहती है, दूसरा रहता है नेटजेन, राइट। तो आपको जैसे मॉर्फो है आपके पास है तो यहाँ पर कैप्चर वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे, अंगूठा आपके फिंगरप्रिंट जो है उसे आपको कैप्चर कराना होगा, इसके बाद आगे बढ़ेंगे। अब दूसरा ऑप्शन रहता है पंजीकृत वाला, तो पंजीकृत वाले ऑप्शन के लिए आपको करना क्या रहेगा, यहाँ पर आधार कार्ड नंबर डालेंगे, इसके बाद सत्यापन वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके आगे बढ़ जाएंगे, राइट। तो यहाँ पर जो भी आपका मोबाइल नंबर अपडेट है आधार कार्ड से, उसी पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी आने के बाद उसे यहाँ पर इंटर कर देंगे। अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है, फर्स्ट स्टेप आपकी हो व्यक्तिगत जानकारी, जो मैंने आपको यहाँ पर भर के दिखाई है, राइट। दूसरा है कृषक की भूमि की जानकारी, तो आपको यहाँ पर भरना होगा। बैंक की डिटेल आपको यहाँ पर देना होगा। कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर फोर्थ वाले ऑप्शन में, यानी कि फोर्थ स्टेप में ये कंप्लीट होता है, राइट। पहले प्रोफाइल बनती है, उसके बाद आप आवेदन कर पाएंगे। तो हम यहाँ पर फर्स्ट वाले ऑप्शन को देखेंगे तो आपकी बेसिक जानकारी आ चुकी है। इसके बाद में यहाँ पर आपका जो विवरण रहता है उसे अपडेट करना होगा, जिला कौन सा है, खंड कौन सा है, इसके बाद गांव शहर कौन सा है। तो इसके बाद में आपका जो मोबाइल नंबर जो आधार से लिंक है वही वाला नंबर आपको यहाँ पर इंटर कर देना है, राइट। अगर बीपीएल कार्ड पहले से है आपके पास तो आप डाल सकते हैं, अदरवाइज़ कंपलसरी नहीं है। समग्र आईडी यहाँ पर आपको इंटर करना रहेगा, जो भी आपकी कैटेगरी है उसे आपको यहाँ पर चॉइस कर लेना है, राइट। इसके बाद में यहाँ से हम आगे बढ़ जाएंगे। अब सेकंड वाली स्टेप जो रहती है उसे आपको फिल करना होगा। इसके बाद यहाँ से आगे बढ़ेंगे तो सेकंड वाली में यहाँ पर भूमि की जानकारी, कृषक की जानकारी तो आपको यहाँ पर फिल करना होगा। कितनी हेक्टेयर में आपकी ज़मीन टोटल है वो आपको यहाँ पर देना होगा। कुल आपकी जो भूमि है उसे हेक्टेयर में आपको यहाँ पर लिखना रहेगा, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर खसरा नंबर कौन सा है वो लिखना रहेगा। भूमि कोड आपकी ज़मीन की वही पे लिखा रहता है। इसके बाद में जिला कौन सा है, तहसील कौन सा है, ये सब आपको यहाँ पर फिल कर देना, राइट। इसके बाद में आगे बढ़ जाएंगे तो आपको सेकंड थर्ड वाले ऑप्शन के ऊपर जाएंगे। यहाँ पर बैंक की डिटेल में आप कृषक का नाम डालेंगे, यहाँ पर आपका बैंक अकाउंट नंबर डालेंगे, कौन सी बैंक है ड्रॉप डाउन करके आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में यहाँ पर आपकी जो शाखा है उस शाखा का नाम आपको इंटर कर देना है। जो भी आईएफएससी कोड आपकी बैंक पासबुक पे लिखा है उसी को आपको इंटर करके यहाँ से आगे बढ़ जाना है, राइट। इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे पूरी तमाम सारी जानकारी आपके सामने डिस्प्ले होने लगेगी। इन सबको अच्छे से एक बार चेक कर लेना है, ऐसा ना हो कि आप कोई गलत जानकारी भर दें। लास्ट में देखेंगे यहाँ पर आवेदन करें हेतु इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आवेदन करने से पहले मैं आपको एक पूरी जानकारी दिखा देता हूँ। पहले यहाँ पर देखेंगे आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन देंगे। पंजीकृत आवेदकों की सूची क्या है, आवेदक की वर्तमान स्थिति इस वक्त क्या चल रही है, अनुदान प्राप्त करने की शर्तें क्या क्या है, ये भी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। और बात करते हैं आपका यंत्र की जो लक्ष्य है, कितने लक्ष्य आए हैं, उन सबको आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो हम पहले लक्ष्य की बात कर लेते हैं, कौन कौन से लक्ष्य हैं, किस प्रकार से आपको चेक करना होगा। दो ऑप्शन दिए गए हैं, किसान कल्याण विभाग या फिर कृषि यंत्र की। तो हम कृषि यंत्र के लेंगे। वित्त कौन सा है यानी कि वर्ष कौन सा है उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद योजना कौन सी है, तो योजना यहाँ पर देखेंगे बहुत सारी इसमें योजना कौन सी योजना में आपका ये यंत्र आए हैं उन सबको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने सेलेक्ट करने के बाद डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे और कौन सा आपका यंत्र है उसे सेलेक्ट करने के बाद खोजिए। इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते ही आपके सामने तमाम जानकारियाँ यहाँ पर आ जाएगी, राइट। अब जैसे हमने यहाँ पर लॉगिन किया, लॉगिन करने के बाद जैसे हमने यहाँ पर देखते हैं कि अगर आप मिनी स्प्रिंकलर लेते हैं तो यहाँ पर आपकी योजना रहेगी, इसमें नो फीस लिखा हुआ है, कोई फीस आपको जमा नहीं करना है, ज़ीरो फीस रहेगी।
यहाँ से आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पर देखेंगे न्यूमेट्रिक पावर जो प्लांटर है उसको अगर आप लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आपके सामने उसका जो योजना का नाम दिया गया है, डिमांड ड्राफ्ट कितने का बनाना, पाँच हज़ार का बनाना रहेगा। इसके बाद आपको आवेदन कर लेंगे। rotavetor का अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपके सामने सबमिशन ऑफ एग्रीकल्चर एनिग्रेशन ये वाला आपके वो रहेगा। इसमें आपको पाँच हज़ार रुपये का डिमांड ड्राफ्ट करना होगा। स्वचालित टूल बॉक्स इन सभी के लिए अगर आवेदन करना है तो इसके भी आपको यहाँ पर योजना दी गई है। बात करते हैं डिमांड ड्राफ्ट की, तो इसमें भी आपको पाँच हज़ार के डिमांड ड्राफ्ट बनाना होगा, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर seed cum fertiliser seed drill या फिर सीड कम फर्टिलाइज़र के साथ में सीड ड्रिल, इसके बाद में जो भी यहाँ पर रेड ब्लेड प्लांटर जो भी कुछ दिया गया है इन सबको यहाँ पर आपके सामने इसकी भी योजना सामने दी गई है। यहाँ पर डिमांड ड्राफ्ट की बात करें तो इसमें दोस्तों आपको सिर्फ दो हज़ार रुपये का डिमांड ड्राफ्ट बनाना होगा। यहाँ पर आवेदन वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। बात करते हैं ओनली सीडील की, तो यहाँ पर आपके सामने योजना रहेगी, इसमें भी ओनली दो हज़ार रुपये का आपको डिमांड ड्राफ्ट करना होगा और आवेदन कर सकते हैं। हैप्पी सीडर या फिर सुपर सीडर की बात करें तो इसमें भी आपको सेम योजना वही रहेगी। बात करते हैं डिमांड ड्राफ्ट की, तो इसमें पाँच हज़ार का डिमांड ड्राफ्ट आपको बनाना होगा, आवेदन कर सकते हैं। अब आवेदन कैसे होगा ये देख लीजिएगा। सबसे पहले हम देख लें जो भी आपको, जैसे हमने rotavetor वाले ऑप्शन के ऊपर लिया तो यहाँ पर आवेदन करें, जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमारी जो है तमाम जानकारियाँ आ जाएगी, राइट। ये जो जानकारी हमने जो स्टार्टिंग में फिल किया था वही सारी जानकारी आपके सामने को देखने को मिल जाएगी। इसमें से कुछ भी गलत नहीं होना चाहिए। आपका नाम या फिर गाँव का नाम या फिर ज़मीन आपने गलत अगर कर दिया है तो अभी आपको दिक्कत में आ सकते हो। यहाँ पर देखेंगे आवेदक की जो जानकारी है, आवेदन में देखेंगे rotavetor हमने लिया, योजना लिया है, इसमें पाँच हज़ार का डिमांड ड्राफ्ट आपको देना होगा, राइट। तो सबसे पहले आपको बैंक का नाम आपको चॉइस कर लेना है, कौन सी बैंक से आपने यहाँ पर डिमांड ड्राफ्ट लेकर आए हैं। जैसे हमने स्टेट बैंक का लिया तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो भी आपकी बैंक है उसे ले सकते हैं, जो भी आपकी बैंक है उसे आपको यहाँ पर चॉइस करना होगा। डिमांड ड्राफ्ट पर यहाँ पर एक नंबर लिखे रहते हैं वो यहाँ पर टाइप करना है। जारी दिनांक जो रहती है वो दिनांक यहाँ देना है और उस डिमांड ड्राफ्ट को यहाँ पर अपलोड करना रहेगा, राइट। जेपीजी में करना रहेगा, पीडीएफ में मत करना, पीडीएफ में दिक्कत आती है, ठीक है। अब यहाँ पर दस्तावेज अपलोड करने में ट्रैक्टर का आपको आरसी कार्ड अपलोड करना है। आरसी कार्ड में जो भी आपका आरसी कार्ड है उसे यहाँ पर अपलोड कर देना है। सब कंप्लीट होने के बाद में दोस्तों आवेदन करें इस वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करते हैं तो एक स्लिप आपके सामने डिस्प्ले हो जाएगी। उस स्लिप को आपको संभाल कर रखना है, क्योंकि जब बाद में आप लॉटरी आपका निकालेंगे, लॉटरी में आपका नाम देखेंगे तो स्लिप काम आएगी। आवेदन की जो जानकारियाँ वो अगर आपके पास स्लिप वगैरह नहीं है तो आप यहाँ से निकाल सकते हैं। आधार नंबर डालिए या फिर आवेदन नंबर आपके पास आ गए मोबाइल पर, तो आप दोनों कंडीशन में किसी भी कंडीशन में से उसे यहाँ पर निकाल सकते हैं। जो स्लिप आपके पास आएगी उस स्लिप को आपको संभाल करके रख लेना है, क्योंकि उसी के बेस पर ही आपका जो है आपका जो लॉटरी है वो आप देख पाएंगे। तो दोस्तों इसी प्रकार की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद आप सभी का वीडियो देखने के लिए। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, जय भारत।